अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आज का टॉपिक जी पार्ट फोर के हवाले से है। तो जैसा कि पिछले व्यूअर्स मेरे जानते हैं, जिन्होंने देखा है आ, वीडियो को, उनको पता होगा कि मैंने जो है वो पार्ट वन और पार्ट टू जो है अपलोड कर दिया है, इनफैक्ट थ्री भी अपलोड कर दिया है। तो आज हम लोग पार्ट फोर के बारे में बात करेंगे, विच इज़ ब्रिटेन सेंस और पीएम, यानी कि यूके का जो ईयर्स हैं जितने भी हुए थे, चाहे उसमें वर्ल्ड वार थी कितनी हुई थी और उसमें प्राइम मिनिस्टर कौन कौन। तो जनाब वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल स्किप किए बगैर, ठीक है। आ, मेरे साथ वीडियो के एंड तक रहिएगा। तो अगर चैनल पे नहीं हुआ तो प्लीज़ चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल का बटन दबाना ना भूलेगा, ताकि आप लोगों को मेरी सारी की सारी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। और life in the UK test जिस तरह मैंने पास किया है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ, आप लोग भी फर्स्ट अटैम्प्ट में पास कर लें इंशाल्लाह। तो चलें जी अपना टॉपिक आज का स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करने से पहले हल्का सा टच मैं देती जाऊं कि पहले हम लोगों ने पढ़ी यूके की हिस्ट्री में जो हम लोग पढ़ रहे हैं, हमने पॉपुलेशन पढ़ी, कैपिटल सिटी पढ़ा, flag, saints day, flowers, food, landmarks, ठीक है। पार्ट वन में ये है। पार्ट टू में हम लोगों ने पढ़ा जी लैंडमार्क्स डिटेल से, ठीक है, और पार्ट और उसका ऑफिशियल नेम यूके का और fundamental principles, principle fundamentals British life के, ये सारा हमने पढ़ा है। और पार्ट थ्री में हम लोगों ने पढ़ा था six wives of Henry the eighth, ठीक है जी। और रोजेज़ के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं और वोट्स के बारे में पढ़ चुके हैं, ठीक है। अच्छा, आज हम लोग पढ़ रहे हैं ब्रिटेन सेंस। जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया है कि अब हम लोग बात करेंगे कि यूके में ईयर्स के हवाले से कि वर्ल्ड वार कितनी थी और कब हुई थी, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, तो गौर से सुनिएगा। इसमें सबसे पहले आप लोगों को मैं दोबारा से बताती चलूँ कि डेफिनेशंस याद नहीं करनी, जस्ट आपकी नॉलेज के लिए और आपकी आसानी के लिए मैं आप लोगों को डिटेल में बताती हूँ। अदरवाइज़ इसमें एमसीक्यूज़ होते हैं, चार ऑप्शंस होते हैं, आपने एक पे टिक करना होता है स्टेटमेंट को पढ़ के अच्छी तरह से। अगर आपको स्टेटमेंट उसका नॉलेज पता होगा, पता होगी, लॉजिक पता होगी, तो आप लोगों जो हैं वो आसानी से उसको फिर टिक कर सकते हैं, वरना फिर तुक्के पे ही लगेगा, कंफ्यूज कंफ्यूज ही रहेंगे। तो इसलिए मैं आप लोगों को कोशिश करती हूँ कि आसान वे में जो है वो पढ़ाऊँ और बताऊँ। तो पहला जो वर्ल्ड वार है इसका सन याद करना है, 1914 से 1918 तक वर्ल्ड वार फर्स्ट हुई थी। सेकेंड वर्ल्ड वार जो हुई उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक, ठीक है। 1914 टू 1918 फर्स्ट वर्ल्ड वार हुई थी, 1939 टू 1945 सेकेंड वर्ल्ड वार हुई थी, सही है। इसमें ये आता होता है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार कब हुई थी, तो मतलब कभी समटाइम्स क्वेश्चन आ जाता है कि स्टार्ट कब हुई थी, तो आप लोगों ने ये नहीं करना कि 1914 टू 1918 पे क्लिक कर देना। जो उन्होंने क्वेश्चन में पूछा होगा आप लोगों ने वही टिक करना है। लाइक जैसे मैं क्वेश्चन एक बता रही हूँ आपको कि एक क्वेश्चन होगा कि वर्ल्ड वार फर्स्ट कब स्टार्ट हुई थी, तो आपने 1914 पे टिक करना है, 1918 पे नहीं, क्योंकि वो 1918 पे एंड हुई थी। अगर वो एंड पूछें तो तब आपने 1918 पे एंड करना है, टिक करना है, क्योंकि वो तब एंड हुई थी। अगर वो पूछें कि फर्स्ट वर्ल्ड वार जो है वो स्टार्ट कब हुई थी, तो 1914 पे टिक करना है, दोनों पे फिर नहीं करेंगे आप, ठीक है। अगर आपको वो कहें कि स्टार्ट और एंड बताएं, फिर आप लोग जो हैं वो इसको इकट्ठा जो है वो टिक करेंगे।
इसी तरह सेकंड वर्ल्ड वार का भी क्वेश्चन आएगा कि सेकंड वर्ल्ड वार जो है वो एंड कब हुई थी, तो 1945 आपने बताना है। एंड सेकंड वर्ल्ड वार 1945 को हुई थी। अच्छा, ये फर्स्ट वर्ल्ड वार में क्वेश्चन आता है कि कौन कत्ल हुआ था, कौन असैसिनेटेड मतलब हुआ था, ठीक है। असैसिनेटेड का मतलब है कत्ल, आप लोगों की आसानी के लिए मैंने इधर लिख दिया है। असैसिनेटेड को कहते हैं जी कत्ल उर्दू में। और कौन हुआ था? आर्चीड्यूक ऑफ ऑस्ट्रिया, ठीक है, ये फर्स्ट वर्ल्ड वार में हुआ था। अच्छा, ऑप्शन अब आएगा, दो तीन तरह के क्वेश्चन इसके ऊपर बन जाते हैं कि असैसिनेटेड कौन हुआ था, उसका नाम, ठीक है, आपने उस पर टिक कर देना, आपको पता होगा आर्चीड्यूक ऑफ ऑस्ट्रिया हुआ था कत्ल। किस वार में हुआ था, फर्स्ट में या सेकंड में, अब ये भी क्वेश्चन होगा, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि फर्स्ट वार में हुआ था ये कत्ल। अच्छा, अब दूसरी वार में क्या हुआ था, जो देखिए उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ पैंतालीस के दरमियान में 1940 आता है, ठीक है। तो 1940 में ये था कि विंस्टन चर्चिल जो था वो प्राइम मिनिस्टर बना था, ठीक है, 1940 को इसमें ये हुआ था। वर्ल्ड वार के दरमियान 1940 में विंस्टन चर्चिल जो है वो प्राइम मिनिस्टर हुआ था और फर्स्ट वर्ल्ड वार में जो आर्चीड्यूक ऑफ ऑस्ट्रिया है वो उसका कत्ल हुआ था। तो ये दो चीज़ें जो है ना क्वेश्चंस में आती हैं। अच्छा, इसी वार्स में जो है ना एक क्वेश्चन ये भी होता है विंस्टन चर्चिल के हवाले से, क्योंकि उन्नीस सौ चालीस जो है वो उन्नीस सौ उनतालीस और उन्नीस सौ पैंतालीस के दरमियान में आता है। नाइनटीन फोर्टी को जो है ना विंस्टन चर्चिल जो है वो प्राइम मिनिस्टर बना था। अभी प्राइम मिनिस्टर्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे बाद में, पहले मैं आप लोगों को इसकी लॉजिक बताती चलूँ। तो 1940 को जो है ना वो आई थिंक टेन मई को जो है वो, हाँ टेन मई था, तो 1940 को जो है वो विंस्टन चर्चिल बना था प्राइम मिनिस्टर, लेकिन उस, उसका जस्ट ईयर आता होता है तो ही बिकेम प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। तो उसकी जो फेमस लाइन थी ना, ये भी क्वेश्चन में आती है, वो थी कि I have nothing to do offer but blood toil tears sweat. अच्छा, ब्लड जो होता है वो खून, टॉयल जो होता है वो उर्दू में उसको कहते हैं मेहनत, और टीयर्स आंसू, और स्वेट पसीना। तो इसने ये फेमस लाइन इसकी बन गई थी कि I have nothing to offer but blood toil tears sweat, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चंस में आता आता है कि इसकी लाइन जो है वो एग्जैक्ट क्या थी, तो आप लोगों को ये लाइन याद होनी चाहिए। दोबारा से रिपीट कर देती हूँ, I have nothing to offer but blood toil tears sweat. ये जो चार इसने बताए थे ना, ये इसके फेमस हुई थी वर्ड्स उस दौर में, तो आप लोगों को ये क्वेश्चंस में आएगा कि उसकी लाइन क्या थी, ठीक है, विंस्टन चर्चिल की। या समटाइम्स आता है कि ये किसकी लाइन है, तो आप लोगों को पता होगा कि ये विंस्टन चर्चिल की लाइन है, उसने इंट्रोड्यूस करवाया था इस लाइन को, ठीक है। तो अब नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं आफ्टर टू वर्ल्ड वार, दो ही वर्ल्ड वार हुई थी, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ था जी, 1928, बेसिकली वॉर्स हो गई, वॉर्स के ईयर्स ये आ गए, ठीक है। लेकिन जो है ना 1928 को जो है ना इनके दरमियान में, मतलब फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद 1928 को जो है क्या हुआ था जी, नोबेल प्राइज़ था और किसको मिला था, अलेक्जेंडर फ्लेम, फ्लेमिंग। अब अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने क्या किया था, उसने डिस्कवर करवाई थी पेनिसिलिन, ठीक है। पेनिसिलिन जो है वो इसने डिस्कवर करवाई थी, कब करवाई थी, 1928, जिसकी वजह से उसको नोबेल प्राइज़ दिया गया था। ये भी क्वेश्चन में आता है कि नोबेल प्राइज़ किसको दिया गया था और कब, तो 1928 में नोबेल प्राइज़ दिया गया था जी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को। उसका अब ये भी क्वेश्चन आता है कि अलेक्जेंडर फ्लेमिंग को क्यों जो है ना नोबेल प्राइज़ दिया गया था, तो वो होगा डिस्कवर पेनिसिलिन, उसने मतलब पेनिसिलिन को जो है वो आ, उसका इंट्रोड्यूस करवाया था, उसका तारुफ मतलब करवाया था, ठीक है। अच्छा, फिर जो है जी आगे हमारे पास है वेलफेयर स्टेट। वेलफेयर स्टेट जो है ना वो 1945 को बनाई गई थी। उसमें ये हुआ था कि ये जो ब्रिटिश है या ब्रिटेन है, ठीक है, इसके लोगों को जो है ना मतलब तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा और उसमें प्राइम मिनिस्टर जो है ना वो बना था क्लेमेंट एटली। अगर आप लोगों को इसमें याद रखना है ना तो वेलफेयर स्टेट भी 1945 को ही थी और प्राइम मिनिस्टर भी वो इसी को बना था। तो 1945 में ये दोनों चीज़ें हुई थी, वेलफेयर स्टेट भी हुई थी और क्लेमेंट एटली जो है वो भी बना था। इसकी फेमस लाइन क्या है कि ब्रिटिश को और ब्रिटेन के पीपल्स को जो है वो तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए क्रेडल टू ग्रेव, ठीक है, क्रेडल टू ग्रेव इसकी फेमस लाइन ये थी। अच्छा, उसके बाद जो है वो 1948 में क्या हुआ था, NHS national health service, NHS क्या कहते हैं, नेशनल हेल्थ सर्विस इंट्रोड्यूस हुई थी, बनी थी एनएचएस नेशनल हेल्थ सर्विस, ठीक है, 1948 में हुई थी। और ये किसने बनाई थी, उसका नाम आता होता है क्वेश्चंस में। तो इसमें बस आप लोगों ने यही याद रखना है कि 1948 में एनएचएस का आता होता है कि इसकी एब्रीवेशन क्या है, तो आपको पता होना चाहिए नेशनल हेल्थ सर्विस। और वो कब हुई थी, 1948 में, और किसने करवाई थी, आर्यन नाय बोवन, ठीक है जी। तो अब इसके बाद जो है हम लोगों का लास्ट ईयर इसमें है जी 1960s। अच्छा, 1960s में जो है ना स्विंगिंग सिक्सटीज़, ये सिक्सटीज़ सिक्सटीज़ से ही पता चल रहा था स्विंगिंग सिक्सटीज़, स्विंगिंग सिक्सटीज़ यानी कि झूमने वाला ज़माना, ठीक है जी। तो इसमें जो है ना क्या करते थे ये लोग, dancing, parties, music, wines etcetera, ये चीज़ें इसमें होती थी। तो स्विंगिंग सिक्सटीज़ जो है ना सिक्सटीज़ नाइनटीन सिक्सटीज़ में हुआ था, जिसमें आप ये लोग जो है वो डांसिंग, पार्टीज़, म्यूज़िक वगैरह इस तरह की चीज़ें करते थे, स्विंगिंग सिक्सटीज़, ठीक है, स्विंगिंग से झूमने वाला ज़माना, सही है, ये आप लोगों ने याद रख लेना है। अब बात करते हैं कि प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो कब बने थे और उनके ईयर्स क्या हैं और कौन-कौन बने थे। सबसे पहला प्राइम मिनिस्टर है जी, टोटल हमारे पास सात प्राइम मिनिस्टर बने थे। आ, उसमें है सबसे पहला फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, ये भी क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कौन था, तो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर था जी सर रॉबर्ट वेलपोल, ठीक है, सेवनटीन ओ सेवन में बना था ये, सही है। आप लोग चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और सेकंड प्राइम मिनिस्टर था जी हमारे पास विंस्टन चर्चिल, नाइनटीन फोर्टी में बना था। थर्ड है जी क्लेमेंट एटली 1945 में, जैसा कि मैंने आपको इन दोनों का बता दिया कि वो कब बने थे।
ठीक हो गया। फोर्थ में आ, हमारे पास आती है जी फीमेल थी ये, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थी फीमेल में, मार्गरेट थैचर, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में बनी थी। और तो मार्गरेट थैचर जो है वो फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थी फीमेल, तो एक ही फीमेल है इनमें जो कि पहली फीमेल ही थी ये जो प्राइम मिनिस्टर बनी थी 1979 में। आपने इनके ईयर्स जो हैं वो याद रखने हैं कि कौन कब प्राइम मिनिस्टर बना था, ये क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है जी। अच्छा, नंबर फिफ्थ है जी जॉन मेजर, इसका जो है वो ईयर कोई नहीं बताया हुआ, लेकिन आप लोग गूगल पे सर्च कर सकते हैं। और फिर उसके बाद है हमारे पास सिक्स पे टोनी ब्लेयर, इसका जो है वो दो ईयर्स बताए गए हैं इसके कि इसमें क्या हुआ था, अभी हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। सेवन्थ पे है हमारे पास डेविड कैमरन। तो ये सेवन जो हैं हमारे पास प्राइम मिनिस्टर्स हैं, अब इनको डिटेल में पढ़ते हैं। फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो था वो सर रॉबर्ट वेलपोल था, सेवनटीन ओ सेवन में बना था, सही है। अच्छा, इसमें क्या था कि जॉर्ज वन जो था ना डिडंट स्पीक वेरी गुड, मतलब वो बोल नहीं पाता था, हकलाता था, ठीक है। तो फॉर ट्वेंटी वन ईयर्स जो है ना वो बना था, जिसकी वजह से फिर उसने जो है ना अपना इसको सर रॉबर्ट वेलपोल को बना दिया था। फिर उसके बाद सेकंड विंस्टन चर्चिल जो है ना, ये भी क्वेश्चन में आता है कि ये क्यों मतलब क्या था उसको, जॉर्ज वन को क्या था ना, तो वो आपने इस पर टिक करना है कि he didn't speak very good, मतलब वो आ, आ, बोल नहीं पाता था सही तरह से, जिसकी वजह से वो 21 साल बाद जो है ना वो फिर सर रॉबर्ट वॉलपोल जो है ना वो बना था 21 साल। तो फिर आगे है जी विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल में हमारे पास है जी 1940 को ये बना था, और इसमें क्या हुआ था, एरियल बैटल हुई थी, ठीक हो गया। अच्छा, मतलब जो मैंने आपको बताई है सेकेंड वर्ल्ड वार, सही है, ये एरियल बैटल उसके नाम से मशहूर हुई थी। थर्ड पे हमारे पास क्लेमेंट एटले नाइनटीन फोर्टी फाइव को ये बना था, जिसमें वेलफेयर स्टेट हुई थी, जो मैंने आपको बता दिया, सोशल सिक्योरिटी के लिए, ठीक है, लोगों की मदद के लिए। फोर्थ पे हमारे पास फर्स्ट वुमेन थी ये प्राइम मिनिस्टर मार्गरेट थैचर, 1979 को हुई थी, और ये पैदा हुई थी लिंकनशायर में। और जॉन मेजर का इन लोगों ने कोई जिक्र नहीं किया हुआ बुक में, तो ना ही ईयर्स बताया है ना ही कुछ, तो इसको बस फिफ्थ पे ये जॉन मेजर ही आता है। फिर आगे टोनी ब्लेयर आता है नंबर सिक्स पे, जो कि हमारे पास 1999 और 1998 का जो ईयर्स है ना, दो हो दो थे। तो अच्छा, इसको अब डिटेल में पढ़ते हैं कि 1999 में जो है ना Scottish Parliament and Welsh Assembly, ये भी क्वेश्चन में आता है कि दो जो आ, मतलब एक पार्लियामेंट थी और एक असेंबली थी, वो कौन सी थी, स्कॉटिश और वेल्श, ठीक है। तो अब क्वेश्चन दूसरा इसके ऊपर बनता है कि कब हुई थी, 1999 में। पहले क्वेश्चन आएगा कि 1998 में कौन सी थी असेंबली, तो देखें इंग्लैंड तो था ही था, लड़ रहा था वो सबके साथ, ठीक है, किसके साथ नहीं लड़ा था ये। तो दो जो थी ना स्कॉटिश वेल्स, ठीक है, वो 1999 में साल बाद आएगी। सबसे पहला ईयर्स आएगा 1998 जिसमें नॉर्दर्न आयरलैंड असेंबली थी, ठीक है। फिर वेल्श की असेंबली बनी थी 1999 में, लेकिन स्कॉटिश की पार्लियामेंट थी।
तो वो दोनों मिल गई थी और ये अलहदा थी। साल बाद फिर Scottish Parliament and Welsh Assembly बनी थी। तो ये दो ईयर्स जो है ना 1998 एंड 1999 ये टोनी ब्लेयर के ए, मतलब उसमें ज़माने दौर में आते हैं। फिर अगला हमारे पास लास्ट प्राइम मिनिस्टर बना था जी डेविड कैमरन। ये इसने leader Liberal Democrat and Conservative parties इन चारों पार्टीज़ को तीनों पार्टीज़ को जो है ना इसने मतलब लीड किया था। और इसमें टोटल जो है ना 250 लोग थे कंजर्वेटिव पार्टी में। ये भी क्वेश्चन आता है कि लिबरल डेमोक्रेट पार्टी में कितने लोग थे? 150। तो इसको जो है ना टोटल 400 लोग चाहिए थे, तो जिसकी वजह से फिर ये दोनों जो है ना पार्टीज़ मिल गई थी और दोनों पार्टीज़ ने क्योंकि 250 कंजर्वेटिव पार्टी में थे और उसमें जो है लिबरल में 150 थे, तो इसको टोटल 400 चाहिए थे, वो दोनों फिर मिल गए थे पार्टीज़। तो इसके दौर पे ये हुआ था डेविड कैमरन के, ठीक है। तो इनका जो ईयर बताया गया है बुक में वो है 1997 से 2010 तक ये लोग जो है ना वो प्राइम मिनिस्टर रहे थे। तो जिनके दरमियान में ये दो ईयर्स आते हैं और फिर उसके बाद इसका जो है वो हिस्ट्री में ज़िक्र फिर बाद में नहीं है। 2010 तक इनकी हिस्ट्री में है। अगला जो है हमारे पास एक आप लोगों की नॉलेज के लिए ये मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि सेकंड जो है ना दो दो रोजेज़ जो मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में बता दिया है कि वार ऑफ रोजेज़ जो है वो हुई थी दो फैमिलीज़ के दरमियान। तो उसका लास्ट ईयर मतलब उसका एंड कब हुआ था और स्टार्ट था जी fourteen fifty five to fourteen eighty five, ठीक है। चौदह सौ पचपन से चौदह सौ पचासी तक जो है ना वार ऑफ रोजेज़ हुई थी। ये जस्ट फॉर योर नॉलेज, सही है। अच्छा, अब बात करते हैं सिटीज़नशिप सर्वे की। अच्छा, इसमें टोटल जो है ना सेवन सिटीज़नशिप सर्वे हुए थे, तो जिसमें हमारे पास बहुत सारी कम्युनिटीज़ आती हैं, लाइक जैसे कि क्रिश्चियन, मुस्लिम, हिंदू, सिख, ज्यूइश और ब्रिटिश, ठीक है। तो इन इन लोगों की जो है ना पॉपुलेशन और परसेंटेज जो भी आप लोग कह लें, और सिटीज़नशिप सर्वे हुआ था कि किसका कितना बिलीव है। तो एन अदर रिलीजन और they don't have any religion, वो भी हम लोग अभी पढ़ते हैं। तो इसमें बस ये बताया गया है कि सिटीज़नशिप सर्वे के बारे में कि सिटीज़नशिप जो है मतलब यूके में और ब्रिटिश में जो है ना वो कितने लोग मतलब रिलीजन्स पे थे तब के दौर में, सही है। तो जो सेवेंटी परसेंट था वो क्रिश्चियन था, फोर टू फाइव परसेंट जो था वो मुस्लिम था, और ये भी क्वेश्चंस में आता होता है। हिंदू जो थे उस दौर पे टू परसेंट थे, सिख जो थे वो वन परसेंट थे, और ज्यूइश और बुद्धिस्ट जो थे वो zero point five less than zero point five percent थे, बहुत कम, जो सबसे कम थे वो ज़ीरो पॉइंट फाइव लेस देन यानी कि ज्यूइश और बुद्धिस्ट थे बोथ, ठीक है। ये एक में ही आता है zero point five percent less than. Another religion जो मतलब जिनका दूसरा कोई रिलीजन था इनके अलावा वो थे टू परसेंट और twenty one percent they don't have any religion, ठीक है। तो जो ट्वेंटी वन परसेंट था वो लोग ऐसे थे कि जिनका कोई रिलीजन ही नहीं था उस उस दौर में, ठीक है। तो ये सिटीजनशिप सर्वे था जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस में आता है कि क्वेश्चन ज़्यादातर जो है ना इनका आता है ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंट जो है ना वो आ, किसका आ, है आ, स, मतलब सर्वे में हुआ था। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि लेस देन ज़ीरो पॉइंट फाइव जो है वो ज्यूइश और ब्रिटिश का था। और आप लोगों ने बाकी भी याद रखने हैं। और ये भी क्वेश्चन में आता है कि ट्वेंटी वन परसेंट किसका रिलीजन मतलब ब्रिटिश सिटीजनशिप सर्वे में आया था। तो आप लोगों को पता होना चाहिए ट्वेंटी वन परसेंट जो है वो किसी का कोई रिलीजन नहीं था। ठीक है, तो ये आप लोगों ने याद कर लेना है, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोगों की आसानी के लिए। तो जनाब उम्मीद करती हूँ आपको आज का टॉपिक जो है वो पसंद आया होगा, समझ में भी आया होगा। तो अगर पसंद आया है लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। और चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और बेल का बटन दबाना भी नहीं भूलना। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में। मैं आऊँगी इंशाअल्लाह ताला अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपने नेक्स्ट व्लॉग के साथ, ताकि आप लोगों को नेक्स्ट जो है वो जितना मैंने पढ़ा हुआ है वो कवर करवा सकूँ इंशाअल्लाह ताला, और आप लोग भी पास कर लें। तो मुझे दें इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।